Hello guys, welcome to my channel KathaKar. यहाँ मैं आपके लिए कुछ प्रसिद्ध लेखकों के उपन्यास प्रस्तुत करूँगी। फ़िलहाल हम सुन रहे हैं Surendra Mohan Pathak की उपन्यास One Way Street. अगर आपको मेरी प्रस्तुति पसंद आती है तो चैनल को Subscribe ज़रूर कीजिए और लाइक और कमेंट ज़रूर करिए। आपके मनपसंद उपन्यास के नाम कमेंट्स में ज़रूर मेंशन कीजिए। धन्यवाद। स्टेटस दरमियाने दर्जे का बार न निकला। वो उससे कहीं नीचे के स्तर का ढाबे से ज़रा अच्छा बार निकला। अलबत्ता वो खूब बड़ा था और रात की उस घड़ी खूब भीड़ भरा था। कई क्षण मैं बाहर ही खड़ा भीतर का नज़ारा करता रहा। बार के भीतर अधिकतर विदेशी थे और वो ऐसे हिप्पियों सैलानियों का डेरा लग रहा था जिन्हें कि भारतीय तौर तरीकों से कुछ लेना देना नहीं था, जिन्हें ये एहसास नहीं था कि वो अपने वतन के उन्मुक्त और स्वच्छंद वातावरण में नहीं थे। बार में खूब आवाजाही थी। मेरे सामने ही एक जोड़ा टैक्सी टैक्सी में से उतरा और बाह में बाह डाले भीतर दाखिल हुआ। उनमें पुरुष कोई तीस साल का था जो सूरत से गोवानी लगता था और जिस जो जिस जिस्म पर जीन जैकेट और सिर पर गोल्फ कैप पहने था। उसकी सहचरी उम्र से बीस से भी कम मालूम होती थी। वो भी जीन जैकेट में थी, अलबत्ता उसके कटे हुए बाल खुले थे। जैकेट के साथ वो एक कॉलर वाली कमीज़ पहनी थी जिसके ऊपरी तीन बटन खुले थे और जिसकी वजह से उसकी दूधिया छातियों का नज़ारा सहज हो रहा था। वैसे थी भी वह फिरंगियों जैसी गोरी और वैसे ही लंबे कद काठी वाली। कहना न होगा कि आपके खादिम की खास तवज्जो उसकी तरफ उसकी सूरत की वजह से नहीं, उसके अवार्ड विनिंग पैर की वजह से गई थी, जिसके नुमाइश भी वो एक विजेता के से अभियान से ही कर रही थी। मैं कुछ क्षण वही ठिठका रहा और फिर लापरवाही से टहलता हुआ भीतर दाखिल हुआ। भीतर सिगरेट के धुएँ और शोर शराबे का बोलबाला था। वहाँ कोई मेज़ खाली था तो कम से कम मुझे दिखाई न दी। अलबत्ता गोल्फ कैप वाला गोवानी और उसके सामने से कोहनी तक आने वाले अभिमानिनी संगिनी ज़रूर खुशकिस्मत थे जो मेरे से ज़रा ही पहले भीतर दाखिल हुए थे, फिर भी बार काउंटर के करीब एक टेबल पर बैठे हुए थे। दोनों काफ़ी ऊंची आवाज़ में आपस में बतिया रहे थे, लेकिन उस शोर शराबे में कुछ पता नहीं लग रहा था कि वो क्या कह रहे थे। वहाँ के माहौल में मुझे एक और भी खूबी का एहसास हुआ। लगता था कि वहाँ हर कोई हर किसी को जानता था, सिवाय मेरे। लगता था कि मैं एक ही वहाँ अजनबी था। मैं बार पर पहुँचा। गनीमत थी कि वहाँ बार काउंटर के एक कोने में खड़े होने हो पाने की जगह थी। बारमैन मेरे सामने पहुँचा। विंटेज। मैं पीछे सजी विस्की की बोतलों पर निगाह डालता हुआ बोला, large, no ice, only cold water.
उसने सहमति से सिर हिलाया। फिर एक मिनट में विस्की का गिलास मेरे सामने था। पैंतालीस, वो भावहीन स्वर में बोला। मैंने जेब से नोटों का एक मोटा पुंदला खास उसे दिखाने के लिए निकाला और उसमें से एक सौ का नोट छाट कर उसे दिया। वो एक नोट लेकर चिट क्लर्क तक गया और फिर एक पचास और एक पाँच के नोट के साथ वापस लौटा। उसने दोनों नोट मेरे विस्की के गिलास के करीब रख दिए। मैंने पचास का नोट उठा लिया और धीरे से बोला, सरदार नहीं दिखाई दे रहा। कौन सरदार? बारमैन बोला, संतोष सिंह। आया नहीं अभी? तब जैसे पहली बार उसने गौर से मेरी सूरत देखी। मैंने बड़े फरमाइशी अंदाज से आँखें मिचमिचाई और बहती नाक पर जैकेट की एक आस्तीन फिराई। विस्की का ग्लास मैंने हाथ के कपकपी पैदा करते हुए जानबूझकर यूँ उठाया कि वो छलक गया। उसका घूंट भी मैंने यूँ भरा कि विस्की मेरी ठोड़ी तक वह निकली। उसने हर बात नोट की। जान पड़ गई, मैं बोला। हाँ तो क्या कहा? मैंने तो कुछ नहीं कहा, बारमैन बोला। मैंने संतोख सिंह के बारे में सवाल किया, कोई जवाब दिया या मुझे सुनाई नहीं दिया? मैंने तो कुछ नहीं कहा, वो फिर बोला, अब कह लो यार, संतोख सिंह आया? तुम उसे जानते हो? जाती तौर से नहीं जानता। एक दोस्त ने कहा था कि रात की इस घड़ी वो यहाँ आता है। मुझे उसकी तलाश है। मुझे उसकी सख्त ज़रूरत है। क्यों? समझो यार। तुम्हारी क्यों का जवाब क्या बहुत मुश्किल है? वो अभी नहीं आया। फिर मेरे बोल पाने से पहले उसने ना बड़े नाशुक्र अंदाज से काउंटर पर से पाँच का नोट उठाया और वहाँ से परे हट गया। विस्की चुसकते हुए मैंने हॉल में निगाह दौड़ाई। वहाँ तीन चार सिख मौजूद थे, लेकिन वो सब नौजवान थे। उनमें संतोख सिंह जैसा ढीली ढाली पगड़ी वाला उम्र दराज सिख नहीं दिखाई दिया। मैंने गिलास खाली किया और उसके पेंदे से काउंटर ठकठकाया। परे खड़े बारमैन ने मेरी तरफ़ देखा तो मैंने ऊँचा करके अपना खाली ग्लास उसे दिखाया। उसने तत्काल मुझे नया ड्रिंक सर्व किया, बदले में उसी का लौटाया पचास का नोट मैंने उसके हवाले किया। हमेशा की तरह, मैं बोला, अभी भी सरदार यहाँ आता तो है ना?
उसने हिचक, हिचकिचाते हुए सहमति से सर हिलाया। फिर तो आज भी आएगा। हो सकता है। वो दिखाई दे तो मुझे खबरदार कर देना। सहमति में सिर हिला के वो परे हट गया। मैंने फिर हॉल में निगाह दौड़ाई, जो कि करीब ही बैठे गोल्फ कैप वाले गोआनी और उसकी संगनी पर वापस आकर रुकी। दोनों बड़ी आत्मीयता से बतिया रहे थे और रह रहकर हंस रहे थे। दस मिनट यूँ ही गुजरे। फिर एकाएक मेरे पहलू में एक आदमी पहुँचा। मैंने सहज भाव से सिर उठाकर उसकी तरफ़ देखा तो मेरा दिल धड़क गया। जिस आदमी की फिराक में मैं वहाँ पहुँचा था, वो मेरे पहलू में खड़ा था। वालिया ने उसका हुलिया बहुत ही सही बयान किया था। वो वाकई अपनी किस्म का एक ही बंदा था, जो कि हज़ारों की भीड़ में भी अलग थलग ही दिखाई देता। हाँ जी बाबूजी वो सर्द निगाहों से मुझे घूरता हुआ कुटिल स्वर में बोला, मुझे पूछ रहे थे? संतोख सिंह, मैं बोला, नाम कहाँ से जाना? वो सख्ती से बोला, एक नशे बंदे ने दिया। कौन से बंदे ने दिया? कब दिया? क्यों दिया? ऐसे तो इत्तेफाक से मिल गया था, पिछले ही हफ़्ते। अपनी ही राह का राही था इसलिए दिया। तुम्हारी कौन सी राह है? समझो, क्या चाहते हो? वही जो तुम्हारे पास है। माल पानी है पल्ले? जवाब में मैंने उसे जेब से नोटों का बंडल निकाल कर दिखाया। उसने एकाएक हाथ बढ़ाकर मेरी कलाई थाम ली। ऐसे नहीं छीन सको सकोगे गुरमुखो? मैं कड़े स्वर में बोला, खामोश। वो फुंफकारा। तब मैंने देखा उसकी तवज्जो नोटों की तरफ़ नहीं थी। उसने अपनी खाली हाथ से मेरी कलाई पर से पुलोवर और जैकेट के आस्तीन सरका सरका कर कोहनी तक की और मेरी बाह का मुआयना किया। बाह की नसों में बने सुई के लाल निशान को देखकर वह आश्वस्त हुआ। उसने मेरी कलाई छोड़ दी। तत्काल मैंने नोट जेब में रखे और आस्तीन व्यवस्थित की। फिर उसने मेरी सूरत का मुआयना किया तो जैसे बिल्कुल ही आश्वस्त हो गया। माल मिल जाएगा? वो धीरे से बोला। बढ़िया। मैं यूँ बोला जैसे मेरी जान में जान आ गई हो। कितना चाहिए? आम माल नहीं चाहिए, प्योर चाहिए, अनकट चाहिए। मिल जाएगा, लेकिन नावा ज़्यादा लगेगा। क्यों? आजकल इधर खरे माल का तोड़ा है। माल खरा होगा तो मैं ज़्यादा कीमत भी भर दूँगा। एकदम खरा होगा। संतोख सिंह ने कभी खोटा माल नहीं बेचा, सबको मालूम है। फिर क्या बात है?
कितना? दो तीन ग्राम? दो मिल जाएगा, बीस लगेंगे, है पल्ले? हाँ। बढ़िया। निकालो। पागल हुआ है, यहाँ निकालूँगा तो पलक झपकते ही तू भी जेल में होगा और मैं भी। तो? यहाँ से बाहर निकलकर इंपीरियल सिनेमा की ओर बढ़ेगा तो रास्ते में एक संकरी गली आएगी। उस गली में चलेगा तो दाई तरफ़ एक लाल ईंटों की दीवार मिलेगी, जिसमें एक लकड़ी का फाटक बड़ा बना हुआ है। फाटक को ताला नहीं होता, वो ढकेलने से खुल जाएगा। फाटक से आगे एक बहुत बड़ा अंधेरा कंपाउंड है। यहाँ पहुंचकर सीटी बजाना तो मैं समझ जाऊंगा कि तू आ गया है। तुम पहले वहाँ पहुँचोगे? हाँ, मैं जाता हूँ। मेरे जाने के पाँच मिनट बाद यहाँ से निकलना, समझ गए? हाँ, वधिया। फिर वो एकाएक घूमा और लंबे डग भरता वहाँ से बाहर को चल दिया। मैंने घड़ी देखी, दस बजने को थे। ठीक पाँच मिनट बाद मैं वहाँ से रुखसत हुआ। संकरी गली तलाश करने में मुझे कोई दिक्कत न हुई। मैंने पाया कि वो गली भी अंधेरे की थी, जिसकी वजह से मैं एक एक कदम फूंक कर चलता हुआ लकड़ी के फाटक तक पहुँचा। फाटक के पास मुझे घुप्प अंधेरा मिला। मैंने फाटक को धक्का दिया और वो चरचराता हुआ भीतर को झूल गया। झिझकते हुए मैंने उससे पार अंधेरे कंपाउंड में कदम डाला। आठ दस कदम आगे पहुंचकर एक पेड़ के करीब मैं ठिठका और फिर होठ सिकोड़कर हौले से सीटी बजाने लगा। बस, कोई मेरे करीब से बोला, काफ़ी है। वो संतोख सिंह की आवाज़ थी। पता नहीं वो पहले से ही मेरे इतने करीब खड़ा था या तब दबे पाँव करीब आ गया, आ खड़ा हुआ था। मैंने तत्काल सीटी बजानी बंद कर दी। नावा किधर है? मैंने जैकेट की जेब की तरफ़ हाथ बढ़ाया था तो एक हाथ मेरी बाँह पर पड़ा, फिर दूसरा हाथ मेरी जैकेट की जेब में दाखिल हुआ और नोटों के बंडल के साथ बाहर निकल गया। मिल गया, संतोख सिंह बोला। तब मेरी समझ आया कि मेरी जेब में दाखिल हुआ हाथ संतोख सिंह का नहीं था। मेरी कलाई भी संतोख सिंह ने नहीं थामी थी। वो दोनों काम उसके जोड़ीदार किसी और शख्स ने किए थे जो कि मेरे पीठ पीछे खड़ा था और जिससे अभी सरदार ने सवाल किया था। मैं दो गुंडों के बीच सैंडविच की तरह फंसा हुआ था और उनके इरादे मेरे माल लूटने से भी ज़्यादा खतरनाक हो सकते थे। एक क्षण के लिए मेरी आँखों के आगे मॉर्ग में पड़ी हरीश पांडे की लाश लहराई। अब क्या मैं भी उसके जैसे अंजाम के ही हवाले होने वाला था? उस घड़ी किसी अज्ञात भावना से प्रेरित होकर मैंने अंधेरे में सामने हाथ और पीछे टांग चलाई। मेरे दोनों ही अंग पीछे खड़े दोनों जनों से टकराए। पिछले वाले के मुँह से हैरानी भरी सिसकरी निकली। सामने वाले के सरदार के मुँह से तेरी भेन दी ओए निकला।
मैंने दोनों के बीच से एक बाजू छलांग लगाई और तत्काल स्थिर हो गया। उस घड़ी अंधेरा ही मेरा रक्षक था। उस घुप अंधेरे में जब वो दोनों मुझे दिखाई नहीं दे रहे थे तो मैं भी उन्हें दिखाई दे रहा नहीं हो सकता था। कितने ही क्षण वैसे ही स्तब्धता में गुजरे। फिर सांस रोके दबे पाँव मैं अंदाजन उस उधर बढ़ा जिधर से मैं आया था, जिधर की लकड़ी का फाटक था। मैं निर्विघ्न फाटक तक पहुँच गया। वहाँ पहुँचते ही मुझे अपनी बेवकूफ़ी का एहसास हुआ और मेरी समझ में आया कि मैं क्यों कर निर्विघ्न फाटक तक पहुँच गया था। मेरे दुश्मन उस जगह से बाहर निकलने का फाटक का ही रास्ता था जहाँ कि मैंने पहुँचना ही था और जहाँ वो चुपचाप मेरे से पहले पहुँच गए थे। एकाएक मेरी कनपट्टी पर ऐसा भीषण प्रहार हुआ कि ज़मीन से मेरे पाँव उखड़ गए। मेरी आँखों के आगे लाल पीले सितारे नाच गए। मैं लड़खड़ाता हुआ पीछे हटा और बड़ी मुश्किल से स्वयं को धराशायी होने से बचाया। तभी एक करिश्मे की तरह फाटक के करीब अंधकार में एकाएक रोशनी हुई, जिसकी चमक में मुझे उकड़ दोबारा हमले को तैयार अपनी ओर बढ़ता सरदार दिखाई दिया। उस घड़ी मेरा सिर बुरी तरह चक्कर खा रहा था और मैं अपने आप में इतनी भी ताकत नहीं जुटा पा रहा था कि मैं अपने बचाव में कुछ कर पाता। सरदार का राक्षसी आकार अब ऐन मेरे सामने था। तब एकाएक फायर की आवाज़ हुई। फिर सरदार मेरी आँखों के सामने निशब्द मुँह के बल ज़मीन पर गिरा। कोली! एक तीखी अजनबी आवाज़ मेरे कानों पर पड़ी, होशियार! होशियार हो पाने की स्थिति में तो मैं था ही नहीं, लेकिन फिर भी ऐसी कोई कोशिश कर पाने के पहले मेरी खोपड़ी पर किसी ने एक और वार किया। मुझे फिर एक फायर होने की आवाज़ आई और फिर मेरी चेतना लुप्त हो गई। पता नहीं कब मुझे होश आया। मेरे लिए ये अंदाज़ा लगाना, लगा पाना भी मुहाल था कि होश मुझे एक मिनट बाद आया था या एक घंटे बाद। सोते जागते अंधेरे की गर्त में डूबते उतरते मुझे ये एहसास हुआ था कि कोई मेरी बगलों में हाथ डालकर मुझे उठाकर मेरे पैरों पर खड़ा करने की कोशिश कर रहा था। दो आवाज़ें मेरी, मेरे झंझनाते कानों पर पड़ रही थी, लेकिन क्या कहा जा रहा था ये समझ पाने की स्थिति में मैं नहीं था। उस घड़ी मैं ये तक समझ पाने में असमर्थ था कि तब भी मैं उसी अंधेरे कंपाउंड में था जहाँ के दो बार मेरे पर हमला हुआ था या कहीं और था। मेरे कनपट्टियों में, सिर में, गर्दन में धाड़ धाड़ खून बज रहा था और आँखों के सामने रंगीन सितारे अभी भी रह रह कर नाच उठते थे। फिर हौले हौले मेरे जहन से अंधेरा छटने लगा और मुझे अपनी आँखों से आँखों के सामने नाचती रोशनियाँ दिखाई देने लगी।
फिर मुझे एकाएक एहसास हुआ कि मैं तेज़ रफ्तार से दौड़ती एक कार में मौजूद था। मैंने उठकर सीधा होने की कोशिश की। He is moving. एक स्त्री स्वर मेरे कानों में पड़ा। मीनिंग is alive, ज़िंदा है। एक पुरुष स्वर सुनाई दिया और होश में आ रहा है। मैंने ज़ोर ज़ोर से आँखें मिचमिचाई और अपने दाएँ बाएँ देखा। तब मुझे एहसास हुआ कि मैं एक कार की अगली सीट पर मौजूद था। कार को पुरुष चला रहा था, जबकि स्त्री मेरे बाएँ पहलू में थी। बड़ी कठिनाई से बारी बारी मैं दोनों सूरतों पर अपनी निगाहें फोकस कर पाया। हैरान हो रहा है, पुरुष जो कि गोल्फ कैप पहना गोवानी बोला। युवती जो कि उसके सामने से कोहनी तक आने वाली संगीनी थी, हँसी और फिर बोली, अब दिमाग भी ठिकाने आ गया मालूम होता है। हाँ, लगता है हमें पहचान भी रहा है। वेल, युवती मुझे कोहनी मारती हुई बोली। क्या हुआ था? मैं फंसे कंठ से बोला। जो हुआ था तुम्हारे लिए तो अच्छा ही हुआ था, लेकिन हुआ क्या था? तुम जब बाहर से उठकर बाहर को चले थे, इत्तेफाक से तभी हमने भी टेबल छोड़ी थी। बाहर हमने गैंगस्टर से लगने वाले आदमी को तुम्हारे पीछे लगते देखा था। हमें मामला गड़बड़ लगा था। तुम हमें अपनी बिरादरी भाई लगे थे, इसलिए हमने खामोशी से तुम लोगों का पीछा किया था। जब तुम अंधेरी गली में दाखिल हुए थे और वो गैंगस्टर वहाँ भी दबे पाँव तुम्हारे पीछे गया था, तो हम समझ गए थे कि आगे कहीं तुम्हारा कोई खास ही बुरा अंजाम होने वाला था। आगे यार्ड में पुरुष बोला, तुम्हारे साथ जो बीती उसने साबित कर दिया था कि हमारा अंदेशा सही था। समझ लो कि, युवती बोली, हमारी वजह से तुम्हारी जान बची। और माल भी, पुरुष बोला। माल भी? हाँ। फिर युवती ने मेरे पीछे यार्ड में छीने नोट मेरी गोद में डाल दी है। शुक्रिया, मैं बोला। वो केवल मुस्कुराई। वो दो थे। फिर मैं सोचता हुआ बोला, हमने तो एक ही जने का पीछा किया था, युवती बोली। दूसरा ज़रूर पहले से उस अंधेरे यार्ड में मौजूद रहा होगा। वहाँ गए क्यों थे? पुरुष ने पूछा। उस आदमी से मिलने गया था, मैं बोला, जो कि पहले से वहाँ मौजूद था। तुम उन दोनों की मिली भगत का शिकार हुए थे। वो लोग तुम्हें लूटना चाहते थे। अब तो ऐसा ही मालूम होता है।
और तुम्हें फिनिश करना चाहते थे, युवती बोली। हाँ मैं अपनी साय साय करती खोपड़ी और कनपटी सहलाता हुआ बोला, अब तो ऐसा ही मालूम होता है। मैं आप लोगों का शुक्रगुजार हूँ कि आपने मेरी जान बचाई। नेवर माइंड अब हम कहाँ जा रहे हैं? जवाब देने की जगह युवती ने पुरुष की ओर देखा। हम तुम्हें अपने एक दोस्त के यहाँ ले जा रहे हैं, पुरुष बोला, जहाँ कि तुम्हारी कोई मलम पट्टी हो सकेगी। तुम्हें एहसास नहीं मालूम होता, लेकिन तुम्हारी कनपट्टी पर काफ़ी चोट आई है, चमड़ी खुल गई है और उसमें से अभी भी खून रिस रहा है। तुम्हें फ़र्स्ट एड की सख्त ज़रूरत है, युवती बोली। हमारा दोस्त डॉक्टर है, पुरुष बोला। सो युवती बोली, जस्ट रिलैक्स मिस्टर को। तत्काल वो खामोश हो गई। वो निश्चय ही मेरा नाम लेने जा रही थी। पीछे अंधेरे कंपाउंड में किसी ने मुझे नाम से नाम से लेकर पुकारा था। मेरे जहन में खतरे की घंटी बजने लगी। स्टेटस बार में मैंने उन्हें एक टैक्सी टैक्सी कार में सवार होकर पहुँचते देखा था, लेकिन अब हम एक बड़ी कार में सवार थे। ऊपर से वो लोग बाखूबी जानते मालूम होते थे कि मैं कौन था। मैंने एक झटके से उठकर सीधा होने की कोशिश की। कोई होशियारी नहीं, मिस्टर कोहली। युवती चेतावनी भरे स्वर में बोली, कोई होशियारी नहीं। एक क्षण को उसने मेरी ओर वाला हाथ तनिक ऊँचा किया तो मुझे उसमें एक रिवॉल्वर दिखाई दी। ज़रा जल्दी चेत गए, वो बोली। हमारे अपनी मंजिल पर पहुँच जाने तक बेहोश ही रहते तो अच्छा होता। खैर, कोई बात नहीं। अब बराए मेहरबानी अपने हाथों को अपने घुटनों में दबा लो और ऐसे ही बैठे रहो। कोई होशियारी दिखाने की कोशिश करोगे तो मुझे रिवॉल्वर का को काम में लेना पड़ेगा। मुझे मार डालने के लिए? नहीं। हमारी कोशिश तो तुम्हें सलामत रखने की होगी। बाज नहीं आओगे तो भी जान से तो नहीं मारेंगे, लेकिन तुम्हारी तकलीफ़ बढ़ जाएगी। अब जो काम फ़र्स्ट एड से हो जाएगा, तब वो सर्जरी सर्जरी से होगा। सुदय पुरुष बोला। मैं कुछ न बोला। मैंने खामोशी से आदेश का पालन किया। गुड, युवती बोली। फिर उन दोनों में कोई इशारेबाजी हुई, जिसके फलस्वरूप तत्काल कार की रफ्तार तेज़ हुई। खामोशी से सफ़र कटता रहा। मैंने गाहे गाही रास्ता पहचानने की कोशिश की तो कभी कोई जगह मेरे पहचान में आई तो कभी नहीं आई। कुल जमा मैं ये निर्धारित नहीं कर सका कि हम दिल्ली शहर की कौन सी दिशा में बढ़ रहे थे। एक दो बार मुझे यह तक एहसास हुआ कि वो जिस रास्ते से एक बार गुज़रते थे, उसी पर वापस लौट आते थे। ज़रूर ऐसा वो मुझे कंफ्यूज करने के लिए कर रहे थे।
आखिरकार कार की रफ्तार कम होनी शुरू हुई। मैंने सिर उठाकर बाहर झांकने की कोशिश की तो युवती ने मेरे सिर को पकड़कर जबरन नीचे मेरे घुटनों तक झुका दिया। ऐसे ही रहना, वो मेरे कान में बोली, बस थोड़ी देर की सहमत है। मैं खामोश रहा। थोड़ी देर बाद कार रुकी तो उसने मेरी गर्दन छोड़ी। मैंने सिर उठाया तो कार को एक गैराज में खड़ी पाया। वो दोनों कार से बाहर निकले। पुरुष ने मुझे भी बाह पकड़कर कार से बाहर निकाला। दोनों मुझे अपने बीच में चलाते हुए एक पिछली दरवाजे की तरफ़ बढ़े। उस दरवाजे के आगे एक लंबा नीम अंधेरा गलियारा था, जिसके एक बंद दरवाजे के आगे हम रुके। युवती ने दरवाजे को धक्का देकर खोला तो पुरुष ने मुझे धकेल दिया। वो एक आम कमरों जैसा कमरा था, जिसकी इकलौती खिड़की बंद थी और जिसके आगे एक मोटा पर्दा झूल रहा था। वहाँ बाई ओर एक ऑफ़िस टेबल लगी थी और दाई ओर दीवार से सटा एक सोफ़ा पड़ा था। कमरे में रोशनी का साधन सामने दीवार पर लगी एक ट्यूबलाइट थी। बैठो। युवती सोफे की तरफ़ इशारा करती हुई बोली, मैं आगे बढ़ा और सोफे पर ढेर हो गया। पुरुष जिसने चौखट लागने की कोशिश नहीं की थी, एकाएक घूमा और वहाँ से रुखसत हो गया। मैं क्या कहूँ? पीछे मैंने पूछा। युवती केवल मुस्कुराई। इतना तो बताओ कि मुझे यहाँ क्यों लाया गया है? मुझे नहीं मालूम, वो बोली। ऑनेस्ट तुम्हारे बॉयफ्रेंड को मालूम होगा? बॉयफ्रेंड? वो गोल्फ कैप वाला जो तुम्हारे साथ था, जो गाड़ी चला रहा था, जो अभी यहाँ से गया, उसे भी नहीं मालूम। कोई तो वजह होगी, ज़रूर होगी। बेवजह कहीं कोई काम होता है, लेकिन वो वजह मुझे नहीं मालूम। तो मुझे यहाँ क्यों लाई हूँ? क्योंकि मुझे ऐसा करने के लिए कहा गया था। I always follow orders without asking any questions. किसके ऑर्डर्स फॉलो कर रही हो? जवाब में वो फिर मुस्कुराई। कौन है तुम्हारा बॉस? खामोश बैठो प्लीज़। मैं खामोश हो गया। कुछ क्षण वैसे ही खामोशी में कटे। फिर दरवाज़ा खुला और एक औरत ने भीतर कदम रखा। उसने एक बार घूर कर देखा और फिर युवती को इशारा किया। युवती तत्काल वहाँ से कूच कर गई। औरत आगे बढ़ी और एन मेरे सामने आके खड़ी हुई।
वो कोई पैंतीस साल की लंबी ऊँची औरत थी, जो कि नयन नक्श, कटे बालों और पोशाक टखनों तक आने वाला महरून रंग का गाउन से विदेशी मालूम होती थी। उसने मेरी ठोड़ी पकड़ पकड़कर मेरे सर को पहले ऊपर किया, फिर दाएँ बाएँ घुमाकर मुआयना किया कि मैं किस हद तक चोटिल था। बहुत जुल्म ढाया कमीनों ने, वो अंग्रेज़ी में बोली, लेकिन इत्मीनान रखो, सब ठीक हो जाएगा। युवती वापस लौटी। मैंने देखा उसके हाथ में फ़र्स्ट एड का एक बक्सा और गर्म पानी की पतीली थी। अपनी बाह पर वो एक तौलिया लटकाए थी। उसने वो सब सामान सोफे के करीब पड़े एक स्टूल पर रख दिया और जैसे खामोशी से वहाँ पहुँची थी, वैसे ही खामोशी से वापस लौट गई। औरत ने ऑफ़िस टेबल के करीब एक कुर्सी सोफे के पास घसीट ली और उस पर बैठ गई। अगले पाँच सात मिनट उसने बहुत एहतियात से मेरे मरहम पट्टी में गुजारे। अब कैसा लग रहा है? आखिरकार वो बोली। ठीक, मैं बोला। खामखा पंगा नहीं लेना चाहिए, नो? यस। गलती को सुधार लेना भी दानिशमंदी होती है। गलत रास्ते पर उठा कदम रोक लेना भी गलती को सुधारना ही होता है, नो? यस। कमीनी ज़रूर बच्चे पढ़ाती थी। बंद करो सब पंगेबाजी, okay? Okay. Good, I am glad. अब बताओ, पंगेबाजी शुरू क्यों की? किसके करने पर की? मैं समझा नहीं। उसने आगे की झुक कर मेरा गाल थपथपाया तो मुझे उसके गाउन के गिरेबान के भीतर, खूब भीतर तक झांकने का मौका मिला। नज़ारा दिलकश था। आपके खादिम को पसंद आया, अलबत्ता वैसा कोई नज़ारा एंजॉय करने का न वो वक्त था, न वैसा कोई माहौल था। किसने भेजा तुम्हें? फिर उसने यूँ मीठे स्वर में सवाल किया जैसे कोई अध्यापिका अपने प्रिय छात्र से लाड़ कर रही हो। उस शख्स का नाम बोलो जिसकी वजह से तुम स्टेटस बार में पहुँचे थे। हरीश पांडे। गुड। कौन है हरीश पांडे और कहाँ से है, कहाँ है इस वक्त? हरीश पांडे मेरा दोस्त है और इस वक्त वह सरकारी अस्पताल के मुर्दा घर में पड़ा है। तत्काल उसने यूँ मेरे गाल पर से अपना हाथ खींचा जैसे अंगारा छू गया हो। फिर उसने दांत किटकिटाए और उसी हाथ से एक झापड़ मेरे गाल पर रसीद किया। नफरत के शोले बरसाती आँख से उसने मेरी तरफ़ देखा, फिर उठकर खड़ी हो गए। नोरा! वो गला फाड़ कर चिल्लाई। तत्काल एथलीटों जैसे जिस्म वाला एक हट्टा कट्टा आदमी वहाँ पहुँचा। दोनों में कुछ क्षण के लिए खुसर पुसर में कुछ शब्दों का आदान प्रदान हुआ।
फिर औरत वहाँ से रुखसत हो गई। उसके जाते ही दो और सूरत से ही दादा लगने वाले आदमी वहाँ पहुँचे। टकोले फिर अपने वहाँ पहुँचा। नोरा नाम का आदमी बड़े संजीदा लहजे से बोला, अगर अक्ल से काम लो तो तुम हमें और खुद को, अपने आप को भारी जहमत से बचा सकते हो। ये सलाह दे रहे हो या धमकी दे रहे हो? है तो सलाह ही, धमकी समझो तो भी चलेगा। ऐसा? हाँ। जो हम जानना चाहते हैं वो तुम राज़ी से ना बताओगे तो मजबूरन हमें तुम्हारी ज़ुबान जबरन खुलवानी पड़ेगी। अरे पहले ये तो बताओ कि तुम लोग जानना क्या चाहते हो? पहले वो औरत इशारों में बात कर रही थी, अब तुम इशारों में बात कर रहे हो। तुम्हें खूब मालूम है हम क्या जानना चाहते हैं। मैं तुम लोगों को नहीं जानता, मैं तुम लोगों के मतलब की कोई बात कैसे जान सकता हूँ? तुम जानते हो और खूब जानते हो। बोलो, तुम्हारे पीठ पर कौन है? उस पांडे नाम का शख्स के पीठ पर कौन था? तुम दोनों किसके लिए काम कर रहे हो? इसका जवाब तो आसान है और जवाब देने में मुझे कोई गुरेज नहीं थी। गुड। पांडे मेरे लिए काम कर रहा था। मैं किसके लिए काम कर रहा हूँ ये मुझे मालूम नहीं। क्या बकते हो? अलबत्ता जानने का उतना ही तलबगार हूँ जितना कि तुम। क्या मतलब है तुम्हारा? प्रिया सिब्बल के अपने ऑफिस में आगमन की कहानी मैंने उसे सुनाई और यह भी बताया था कि मैंने अपनी उस कथित क्लाइंट के लिए पांडे को किस काम से लगाया था। केवल हीरोइन और दिनेश वालिया के जिक्र से मैंने परहेज़ रखा। अच्छी कहानी है, वो बोला। बहुत सूझ-बूझ कर गढ़ी है। कहीं कहीं सच्चाई की झोंक भी है, लेकिन इसका मकसद हकीकत छुपाना ही है। मैं जो जानता था मैंने बता दिया। डियर ब्रदर, सब कुछ नहीं तो कुछ हम भी जानते हैं। क्या? तुम स्टेटस बार में डोप एडिक्ट का बहरूप धारण करके गए थे। वहाँ तुम्हें एक नामी डोम पुशर, डोप पुशर की तलाश थी, जिससे कि पहले बार में और फिर बार से बाहर तुम्हारी मुलाकात हुई थी। अगर बात उस प्रिया सिब्बल नाम की औरत के खाविंद पर निगाह रखने की थी तो फिर वो तमाम ड्रामा किस लिए जो तुम्हें पहाड़गंज के उस बार में किया? मेरे से जवाब दे देना बना। मिस्टर कोहली, तुम अपनी मर्ज़ी से वहाँ नहीं गए थे, तुम्हें वहाँ भेजा गया था। अब बोलो, किसने भेजा था तुम्हें वहाँ? किसी ने नहीं, मैंने जो किया अपने जिम्मे से अपनी मर्ज़ी से किया। इसलिए किया क्योंकि मुझे हरीश पांडे के हत्यारे की तलाश है, जो कि हकीकत है वो यही है। आगे से मानना या न मानना तुम्हारी मर्ज़ी पर मुनासिब है।
उसकी सूरत पर स्पष्ट ऐसे भाव आए जैसे न मानना ही उसकी मर्ज़ी थी। तो ये तुम्हारा फाइनल जवाब है? वो बोला हाँ ठीक है। उसने पीछे खड़े दो आदमियों को संकेत किया। तत्काल दोनों बाज की तरह मेरे पर झपटे। ज़रूर सुधीर कोहली द लकी बास्टर्ड की फ़ेमस लक तेल लेने गई हुई थी। उस रात दूसरी बार मेरे पर आप आक्रमण हुआ था और मेरी चेतना लुप्त हो गई थी।